घर के सारे काम हम सभी हाउसवाइफ अच्छे तरीके से करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कई बार कुछ गलतियाँ हो जाती हैं, हमारा नुकसान भी होता है और बाद में हमें पछतावा होता है कि काश ये काम हमने इस तरीके से किया होता तो ज़्यादा बेहतर होता। Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे ही टिप्स लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, मेरी पहली जो टिप्स है वो है लहसुन को लेकर के। जब भी हम मार्केट से लहसुन लेकर के आते हैं तो ये कई बार क्या होता है जल्दी जल्दी ख़राब होना शुरू हो जाता है, जिसकी एक वजह होती है। कुछ इस तरीके से जो कई बार हमें जमने वाला लहसुन मिल जाता है या फिर कई बार हमारी जो लहसुन की कली में कोई लहसुन ख़राब होता है तो उसकी वजह से पूरी कली जो है सड़नी शुरू हो जाती है। तो एक तो इस वजह से ख़राब होता है, दूसरा क्या होता है, हमारे लहसुन में नमी जल्दी लगती है तो उस वजह से वो बहुत जल्दी ख़राब होता है। तो उससे बचने के लिए सबसे पहले तो एक काम आपको ये करना है कि अगर लहसुन में कोई भी लहसुन की कली ख़राब है तो उसको आप निकाल दीजिए, अपना जो भी लहसुन आप लेकर के आए हैं उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद लहसुन का जो ये टिप होता है तो यहाँ पर जो मॉइस्चर होता है सबसे जल्दी लगना शुरू होता है और इसी वजह से हमारा लहसुन ख़राब होता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है जो जाली वाला ये तवा आता है तो ये मैंने ले लिया है। ये बहुत ही अच्छा तरीका है लहसुन को स्टोर करने का। इस तरीके से अगर आप करते हैं तो आपका लहसुन काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगा। तो यहाँ पर इस तवे पे जो टिप का सिरा था वो मैंने अंदर की तरफ करके इस तरीके से रख दिया है सारा जाली पे। तो चलिए अब इसको लेकर चलती हूँ किचन में। किचन में मैंने यहाँ पर गैस चला ली है। तो एक तो ये ट्रिक है, आप इस तरीके से इसको गैस पे चारों तरफ घुमा दीजिए धीमी धीमी आंच पे करीब दो तीन मिनट के लिए, तो इससे इसका सारा जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसमें टाइम लगता है। तो जब मैं रोटियाँ बना लेती हूँ तो रोटियाँ पराठा बनाने के बाद हमारा तावा बहुत देर तक गर्म रहता है, तो बस इसी के ऊपर मैं ये जाली वाला तवा रख देती हूँ। इससे क्या होता है, हमारा जो लहसुन है डायरेक्ट आँच के संपर्क में नहीं आता है, वरना फिर वो पकना शुरू हो जाता है। और इस तरीके से तावा काफ़ी देर तक गर्म रहता है तो जितना भी लहसुन में मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है, लहसुन फिर से जो है फ्रेश हो जाता है और काफ़ी लंबे टाइम तक इसको आप स्टोर भी करके रख सकती हैं। तो इस तरीके से जब भी, भी आप मार्केट से लहसुन लेकर के आएँ तो ये ट्रिक आप अपना करके अपने लहसुन को लंबे टाइम तक स्टोर कर सकती हैं। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप है आलू को लेकर के। जब भी हम आलू बॉयल करते हैं तो इसमें हम नमक डालते ही डालते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है हमें आलू के साथ कुछ और भी बॉयल करना होता है जिसमें नमक की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरीके से आप एक जो कटोरी होती है छोटी वो ले लीजिए और इस तरीके से रख दीजिए आलूओं के ऊपर। आप स्टैंड भी ले सकती हैं, लेकिन मैं यही तरीका जो है फॉलो करती हूँ। कटोरी में कुछ भी जो भी मटर हो गई, टमाटर हो गया, जो भी रख के उबालना होता है मैं उबाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने स्वीट पटेटो रखे हैं, तो आलू में जब नमक होता है तो वो स्वीट पटेटो में भी आ जाता है। तो इस तरीके से अगर आप स्वीट पटेटो बॉयल करना चाहती हैं तो ये बहुत अच्छा तरीका है। इस तरीके से आप बॉयल कर सकती हैं। और इसमें क्या होता है कि जो स्वीट पटेटो होती है उसको अगर हम डायरेक्ट पानी में उबालते हैं तो उसमें जो है पानी वाला स्वाद आ जाता है, इससे जो है पानी वाला स्वाद नहीं आता है। तो इस तरीके से मटर, टमाटर, स्वीट पटेटो या कुछ भी आप बॉयल करना चाहती हैं वो कर सकती हैं।
फ्रेंड्स, मेरी अगली जो टिप है वो है प्याज को लेकर के। ये जो लाल वाला प्याज आता है इसमें काफ़ी ज़्यादा तीखापन होता है और इसको जब भी हम काटते हैं तो बहुत बुरा हाल हो जाता है। और कई बार क्या होता है, हमें किचन में इतनी जल्दी होती है कि इसको पानी में डालने की हमें का टाइम नहीं मिलता है। तो आप इसको छील लीजिए और छीलने के बाद इसको दो टुकड़ों में कट कर लीजिए और कट करने के बाद इसको आप पानी में डाल दीजिए। इस तरीके से जैसे मैंने डाला है, इसको थोड़ी देर के लिए डाल दीजिए, ज़्यादा देर के लिए नहीं डालना है, बस दो तीन मिनट के लिए डाल दीजिए। उसके बाद आप इसको बारीक बारीक चॉप कीजिए, क्योंकि इस वाले प्याज में जो ये रेड कलर का प्याज होता है इसमें बहुत ज़्यादा तीखापन होता है। तो जब भी इसको हम कट करते हैं तो बहुत आंसू आते हैं, तो इसको ज़्यादा देर के लिए नहीं डालना है, सिर्फ दो तीन मिनट के लिए छीलने के बाद डाल दीजिए। और जब तक आप अपना लहसुन या हरी मिर्च वगैरह कट करेंगी तब तक ये जो है पानी में पड़ा रहेगा और इसका जो तीखापन है प्याज का वो कम हो जाएगा, तो इसको काटने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। फ्रेंड्स, मेरी अगली जो टिप्स है वो है लेमन ग्रास को लेकर के। इसके फ़ायदे बताने की ज़रूरत नहीं है, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं और इसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है चाय में अदरक की तरह, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी प्लांट्स की कटिंग करी थी और जब भी मैं कटिंग करती हूँ तो इसी तरीके से मैं इसको स्टोर करके रखती हूँ और ये करीब हफ्ते दस दिन तक फ्रिज में जो है काफ़ी जो है अच्छे से स्टोर हो जाता है, बिल्कुल फ्रेश रहता है। तो यहाँ पर मैंने इसको धो लिया था। धोने के बाद कुछ इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने इसको कट कर लिया है और काटने के बाद यहाँ पर ये कट नहीं हो रहा था, मतलब फैल रहा था, तो मैंने यहाँ की रबड़ बैंड लगा दिया था। और फिर इसको आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में पेपर डाल के या फिर टिश्यू पेपर डाल के इस तरीके से रख लीजिए। और रखने के बाद इसे आप रूम टेम्परेचर पे, जैसे हम बाकी सब्जियाँ स्टोर करते हैं, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पे फ्रिज में स्टोर कर दीजिए और जब भी आपको चाय में डालने की ज़रूरत हो आप डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा तरीका है लेमन ग्रास को स्टोर करके फ्रिज में रखने का। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगली टिप्स की तरफ। और अगली टिप्स है ग्लासों को लेकर के। जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं, मुझे लगता है उनके घर में पूरा दिन जो है ग्लासें निकलती रहती हैं, क्योंकि बच्चों की आदत होती है एक ग्लास में पानी पियेंगे फिर उसको रख देंगे, उसके बाद दूसरी उठाएंगे, फिर उसमें पानी पियेंगे, फिर वो रख देंगे। तो इस तरीके से पूरे दिन जो है ग्लास का ढेर लग जाता है, पूरा दिन ग्लास धुलने को पड़ती हैं और जूठी भी होती रहती हैं सारी ग्लासें। तो इससे बचने के लिए आप जो है नेल पेंट ले लीजिए और जो जो भी जो है घर में ग्लास जिन जिन की होती है, होती है ना कुछ लोगों के घरों में पर्सनल ग्लास होती है कि नहीं भाई मुझे तो इसी में पानी पीना है, तो बस उनके जो है ग्लास के पीछे इस तरीके से आप नेल पेंट से नाम लिख दीजिए। अगर अलग कलर की नेल पेंट है तो वो भी लगा सकती हैं, लेकिन इस तरीके से नाम लिखने से क्या होता है, पहचान हो जाती है, वरना कलर जो होते हैं नेल पेंट के हम भूल भी जाते हैं कौन किसकी है। और इस तरीके से एक काम और कीजिएगा, जिनके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनको आप छोटी ग्लास दीजिएगा। होता क्या है, बच्चे पूरी ग्लास पानी भर लेते हैं, फिर एक दो घूंट पीते हैं, उसके बाद वो पानी फेंक देते हैं। इससे पानी भी हमारा वेस्ट जाता है और पूरा दिन हमें पानी भी भर के रखना होता है। तो ये जो है तरीका बहुत अच्छा है, इससे जो है अपनी अपनी ग्लास भी पहचान लेंगे, साथ में आप पूरा दिन ग्लास धोने से भी बच जाएंगी।
अगली जो टिप्स है वो है चश्मे को लेकर के। चश्मे आजकल सबके घरों में लग जाते हैं, बड़े बूढ़ों को तो लगते ही लगते हैं, साथ में बच्चों को भी लग जाते हैं, हम और आपको भी लग जाते हैं। तो इनकी हमें पूरा दिन ज़रूरत पड़ती है, तो इनको हम पूरा दिन पैक करके तो नहीं रख सकते। बस आप एक चूड़ी लीजिए और चूड़ी में इस तरीके से डाल दीजिए अपने चश्मे को, और चश्मे को डालने के बाद इस तरीके से आप इसको कहीं पर भी हैंग कर दीजिए जहाँ पर आपको ये ईजिली मिल जाए, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन सा टिप्स ज़्यादा अच्छा लगा ये भी बताइएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स फिर कुछ नई टिप्स और ट्रिक्स के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.